अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट मोमिना बतूल और मैं आज आपके सामने हाजिर हूं अपने शो के एक नए एपिसोड के साथ जिसका नाम है golden moments with Venus. Viewers, आज की जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं क्यू बी एफ एफ के प्रेसिडेंट हैं और पाकिस्तान बॉडी बिल्डिंग फेडरेशन से इनका ताल्लुक है। पाकिस्तान पोजिंग मास्टर भी रह चुके हैं 1994 में। तो आइए इनसे बात करते हैं। मोहम्मद Ramazan खान, अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम अस्सलाम।
क्या हाल है,
अल्लाह का शुक्र, बहुत बहुत फिट, अल्लाह का शुक्र, और अपने फील्ड में खुश हैं।
कैसे हैं आप? अच्छा, तो मुझे ये बताएं कि आपको कितना अरसा हो गया बॉडी बिल्डिंग की इस फील्ड में?
मुझे तकरीबन थर्टी फाइव ईयर्स हो गए बॉडी बिल्डिंग।
अच्छा, तो 35 इयर्स जब आपने स्टार्ट किया था तो आपने अपने शौक से किया था या किसी को देख के आपको शौक चढ़ा था?
हाँ, हमारे घर में हमारे बड़े भाई मोहम्मद लतीफ़ खान पाकिस्तान पोजीशन होल्डर रहे, तो बचपन में उनको देखा करते थे और उनकी कॉपी करते थे पोजिंग में, और वो प्रोग्राम से आने के बाद फिर मुझ पर थोड़ा सा नज़र डालते थे।
अच्छा। अच्छा।
तो वो जब मैं अपनी सही एज में आया तो फिर मैं पोजिंग मास्टर भी बना
हम्म। अच्छा, 1994 में आपने जो है पोजिंग लोगों को सिखाई, मतलब यंग लड़कों को।
1994। जी जी टाइटल मैंने 91 में लिया, आज से 30 या 32 साल पहले।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
तो अल्लाह का शुक्र है आज प्रेसिडेंट पाकिस्तान भी हूँ तो अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। तो 35 इयर्स की आपकी जर्नी है।
जी जी।
आपको क्या लगता है, आपको लगता है कि आपने सही फील्ड चुनी थी, मतलब ये आपका शौक बन गया था?
ये मेरा शौक़ था, फिर बाद में अब Business भी है, क्योंकि हमारे मेरे जिम भी हैं अपने, और माशाल्लाह फिर मैं जो सोचता था तो नमाज में वालिदैन से दुआ करवाता था कि मैं जिस फील्ड में जाऊं तो मुझे कामयाबी मिले, तो उनकी दुआएं जो चल रही हैं।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म। तो ये बहुत कम होता है कि आपका जो शौक होता है वही आपका Business बन जाए, तो आप बड़े लकी हैं इस मामले में।
जी जी thank you, अल्लाह का शुक्र है अल्लाह।
तो अब मुझे ये बताएं कि आपको 35 इयर्स हो गए, आपने बहुत सारे लोगों को ट्रेन किया होगा, ऑब्वियसली आपके जिम्स भी हैं, तो किस तरह के ज्यादातर आपके पास आते हैं लड़के?
जी जी
ऑब्वियसली ज़्यादा आते होंगे, तो वो क्या कहते हैं, मतलब हीरो की तरह बनना है या क्या उनके अंदर होती है?
जी जी जी। अक्सर यहाँ अवेयरनेस नहीं है इतनी। जो खिलाड़ी घर से चलता है, नौजवान नस्ल चौदह साल का पंद्रह साल का बच्चा, वो नेट से सवालात लेकर आता है और वो जो हमने अब सीखा है तो वो सवाल इस दौरान के करता है।
हाँ हाँ।
यानी कि मिसाल के तौर पे पहली क्लास का बच्चा सवाल कर रहा है मैट्रिक का।
सही।
अब हमें चॉइस करना है कि उसे हमें सही रास्ते पे कि बेटा हाँ अभी आप नए हैं तो अभी आप स्टार्टिंग में हैं तो अब इसको लाइटली बॉडी बिल्डिंग को आहिस्ता आहिस्ता गेन करें, वेट गेन करें, डाइट को बढ़ाएं अपना, तो फिर सही मकाम पे पहुंचेंगे, तो फिर आप उस लेवल पे होंगे कि स्टेज के बॉडी बिल्डर बन सके।
आपको किस तरह से उसको करना है? हाँ। हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म। नहीं, फर्स्ट ऑफ ऑल जो होता है आप एक्सरसाइज से आगे स्टार्ट करना चाहिए हमें, क्योंकि बच्चे जो हैं आजकल वाकई में वो डायरेक्ट चाहते हैं कि उनकी बॉडी ऑब्वियसली किसी हीरो की तरह बन जाए।
हाँ, उसके लिए आ, सबसे बेहतरीन हमें जापान में आ, इसका सही एज में ट्रेनिंग दी जा रही है तमाम Sports को।
हाँ।
तो 10-11 साल की उम्र में ही वो स्कूलों में Sports को लेके आ जाते हैं, यानी कि वो फिटनेस के हवाले से।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल।
उसमें वेट ट्रेनिंग नहीं होती, लेकिन उसमें वॉक होती है, रनिंग हो गई, अपना जॉगिंग हो गई, यानी कि फ्री वेट जो है ना वो वर्कआउट होता है, जिसको पीटी भी कहा जाता था।
सही। हम्म। इट्स अ सॉर्ट ऑफ, या वो बचपन में हमारे स्कूलों में हुआ करता था, पीटी हुआ करती थी, but it's a sort of कि आपको स्टार्ट कराया जाता है एक्सरसाइज से ताकि आप फिट रहें।
बिल्कुल वही। जी जी जी।
बच्चों के अंदर ये आदत आए, जब वो बड़े हो जाएं तो फिर वो अपनी फिटनेस का ख्याल रखें।
जी जी। और सबसे आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया। सबसे बेहतर ये है कि जैसे मैंने जापान का जिक्र करा तो वो डाइट प्लान बचपन से ही दे देते हैं, तो वो फिर हमने परेशानी नहीं होती कि अलग अलग स्टेप पे आके कि हमें डाइट क्या खाने क्या नहीं।
बिल्कुल।
वो शुरू से वो प्रोटीन ले रहे होते हैं जो हमारे पार्ट्स को चाहिए होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेग्स के लिए जो है ना क्या वर्कआउट है वो कर रहे होते हैं, उसकी डाइट ले रहे होते हैं।
हाँ। हम्म।
अच्छा, कुदरती अमल हमारा ये है कि जो हम डाइट लेंगे वो बॉडी पे दिखेगी।
बिल्कुल।
तो जिस दिन हमने ये समझ लिया कि ये डाइट हमें नुकसान देगी तो हम उसे नहीं लेंगे।
सही।
जिस दिन हमने समझ लिया कि डाइट हमें फायदा देगी तो वो हमें फायदा देगी।
आप उसके ऑब्वियसली।
तो सिर्फ हमें समझ बूझ से काम करना है और उस्तादों के मशवरे से काम करना है।
हम्म हम्म हम्म। लेकिन यहाँ पे भी बच्चों को अ, करवाया जा रहा है आजकल स्कूल्स में Sports कराते हैं, लेकिन जो यंग बच्चे हैं उनके अंदर ये एक जज्बा देखा जाता है कि हम हमारी जो बॉडी है वो हीरो की तरह बन जाए।
जी जी जी। जी जी।
तो इतना मतलब इस तरह के लोग कितने आते हैं आपके पास? क्या क्वांटिटी होती है बच्चों की?
आप बड़ी यानी कि हंड्रेड में से सिक्सटी सेवन जो है ना वो ये तादाद होती है।
तो किस तरह से आप उनको मतलब उनका ऑब्वियसली ब्रेन वॉश करते हैं और उनको समझाते हैं कि नहीं आप ये करो?
उनको हम बड़े तरीके से इंस्ट्रक्टर से उनका डाइट प्लान, उनके रिपोर्ट्स लेते हैं कि आपको कोई आया कोई बीमारी तो नहीं है।
सही।
जब जिम में आ रहे हैं, एक सेहतमंद माहौल में आ रहे हैं, तो आप मजीद आपसे कहीं मजीद दूसरों को तो नहीं लग जाएगी। तो ये हमें करना होता है।
हम्म।
फिर हमें पता चलता है कि अगर उन्हें खुदा न खास्ता जॉइंटिस हुआ है तो उसको फिर हम डाइट सिलेक्ट करते हैं, उसके हिसाब से उसे बताते हैं।
हम्म।
फिर उस चीज़ को हमें उन्हें अवेयरनेस देनी होती है कि आप अपना फिटनेस को बरकरार रखें और डाइट प्लान पे आ जाएं।
हम्म। हम्म
जब डाइट प्लान पे आएंगे तो और फिर वाटर ज़्यादा यूज़ करें, सेवेंटी फाइव परसेंट एटी परसेंट जो है ना वाटर है हमारी बॉडी में।
हम्म। लेकिन ज्यादा पानी पीने से ये भी तो होता है कि अ, कहते हैं कि किडनीज पे भी असर होता है अगर आप ज्यादा पानी पीते हो तो।
हाँ, असर होता है, लेकिन वो राइट में होता है। पानी ज़्यादा पीने से किडनी पे फायदा होगा, ना कि नुकसान होगा।
अच्छा। तो मैंने अ, मुझे ये पिछले दिनों मैंने अ, देखा कहीं पे कि एक वीडियो में मैंने देखा, वो कह रहे थे कि अगर आप ज्यादा पानी पीते हो और बिला वजह पानी पीते हो, ऑब्वियसली एक क्रेज होता है, किसको नहीं होता है आजकल के दौर में कि कोई प्यारा दिखे और स्किन अच्छी हो जाए और वो पतला हो जाए, हर एक को यही है। तो पानी के नुकसान भी होते हैं, मैंने देखा पिछले दिनों एक वीडियो में।
पानी के नुकसान मैं नहीं समझता, लेकिन ओवरडोज ऐसे हो जाना कि अभी हमें प्यास लगी है दो गिलास की, तो हम उसमें तीन गिलास पीने सही है, लेकिन ऐसा नहीं कि हम पानी ही पी जा रहे हैं, किसी से हमारी शर्त तो नहीं हो गई है।
हाँ, सही। सही।
वो नुकसानदेह कि बिल्कुल आ, खाना जितना खाना है सुन्नत के मुताबिक खाएं, और उसमें आ, सुन्नत भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप पानी पहले पी लें, बाद में ना पिए।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें, उसका पानी ज़रूरी है।
हाँ।
यानी कि हम अगर परसेंटेज देखा जाए तो सेवेंटी फाइव से एट्टी परसेंट तो बॉडी में वाटर है, तो हमें वो ज़्यादा यूज़ करना चाहिए।
हम्म।
अब एक बात आपके प्रोग्राम की तरफ से बताता चलूँ कि बच, जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी वर्किंग ज़्यादा होती है, तो प्यास की तलब कम होती है।
हम्म। बिल्कुल। हाँ।
हालांकि उन्हें पानी पीना ज़्यादा चाहिए, लेकिन उनकी सोच समझ नहीं है इतनी।
हम्म।
इसी तरीके से अल्लाह ताला ने कुरान फरमाया कि हम आपको ऐसा कर देंगे जैसे पैदा हुआ बच्चा, तो जब बुढ़ापे में जाते हैं तो उनकी वर्किंग ज़्यादा होती है, पूरी ज़िंदगी की वर्किंग, और फिर वो जैसे निढाल हो चुका होता है, किसी के सहारे से चल रहे होते हैं, उस टाइम प्यास कम लगती है, पानी उन्हें चाहिए ज़्यादा।
हम्म। हाँ। बिल्कुल। हाँ।
तो हर जगह अल्लाह ताला ने पानी को अब हयात, तो ये चीज़ है।
बिल्कुल बिल्कुल सही। ऐसा होता है गर्मी से बंदा बाहर से मतलब आता है जब घर के अंदर पानी की बॉटल एक लीटर की है उसने पकड़ी है तो वो गट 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 पी गया सारा।
हाँ, नहीं फौरन नहीं, थोड़ा के स्टे करें।
सो इट्स गुड. हाँ हाँ, that's what I want to say कि मतलब यही मेरा सवाल था।
हाँ, टाइम टू टाइम, यानी कि थोड़ा सा स्टे करें, क्योंकि बॉडी हीटअप हुई भी है और एकदम पानी जाएगा तो आपको हार्ट प्रॉब्लम आ सकती है, आपको लिवर में, किडनी में प्रॉब्लम आ सकती है।
हाँ। हाँ। अच्छा।
और पानी को आप देख भी लें कि सही तरीके से सुन्नत है, आप उसे देख लें कचरा तो नहीं है, क्योंकि वही मिट्टी जाके हमारी किडनी में फंसेगी और वो स्टोन बन जाएगा।
ओके।
तो सफाई का सबसे ज्यादा ख्याल है, islam में भी बताया गया और हमारी बॉडी बिल्डिंग में भी है।
बिल्कुल। ओके, तो ये एक बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन मिली है मुझे इनसे, और आप लोग भी जो पानी है उसका सही से इस्तेमाल करें, बिल्कुल भी बाहर से आके एकदम से पानी पीना this is not the right way. Anyways, आपकी जर्नी से स्टार्ट करते हैं।
जी
पहला आपने मेडल कब जीता?
हाँ, पहला मेडल मैंने नाइनटीन नाइन्टी वन में डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल उसके बाद सीनियर सेंट्रल 92 में फिर जूनियर मिस्टर सिंह कराची में फ़र्स्ट पोजीशन ली।
हम्म। एट दैट टाइम आपकी एज क्या थी उस वक्त जब आपने पहला मेडल जीता?
उस वक्त मेरी एज थी <laughs> मेरी एज थी सत्रह साल।
तो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि मुझे मेडल मिलेगा?
नहीं मुझे यकीन नहीं था लेकिन मेरे उस्तादों को यकीन था कि आ, मैं उसे चेस कर सकता हूँ।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
और ये भी उन्होंने बता दिया था स्टेज पे जाने से पहले कि आपकी शायद कोई पोजीशन ना आए ताकि मैं ओवर कॉन्फिडेंस ना हो जाए।
अच्छा।
अच्छा ये अच्छे उस्ताद की निशानी है।
ओके ओके।
तो लेकिन जब मैं अवार्ड मैंने जीता तो मैंने अल्लाह का शुक्र अदा करा और अल्लाह ताला फिर अवार्ड पे अवार्ड मिलते चले गए।
सही। सही। ओके तो क्या फीलिंग्स थी घर वालों को जाके बताया आपने?
घर वालों से पहले मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि जो जब मैं इवेंट से निकलता था महल्ले से तो तमाम महल्ले वाले हार घर में डालते थे जान जाते वक्त भी कि तुम विन होगे।
हम्म हम्म। वाओ। वाओ।
और दुकानदार जो है ना अपना यानी कि बोलते थे आपके लिए महीने की डाइट ये वो सब फ्री, हालांकि मैं ले ही लेता था लेकिन बहुत से वालिद साहब प्यार था, मोहब्बत थी।
सही। ये उनका प्यार था, ये उनका प्यार था।
तो फिर वापसी आते हुए भी वो उसी तरीके से, तो ये हमारा जो एरिया था बफर जोन इलाका में वहीं रिहाइश हुई हमारी, और वहीं से जिम उठा।
सही। मतलब सब आपको बहुत सपोर्ट करते थे, मतलब
बहुत सपोर्ट कराची की आवाम ने बहुत सपोर्ट करा और मैं आज उन्हीं की दुआओं से आज इस पोजीशन पे हूँ कि प्रेसिडेंट पाकिस्तान।
बिल्कुल उसी के बाद आपका जो कॉन्फिडेंस है और भी ज्यादा बढ़ गया होगा।
जी जी।
खैर बिल्कुल आज तो माशाल्लाह से आपके साथ जो है पूरे पाकिस्तान की दुआएं आपके साथ हैं।
और अब पूरे मुल्क की आवाम मेरे साथ है। जी जी। जी जी जी।
उसके बाद जो है आपकी जर्नी स्टार्ट हुई, वहां से पहला मेडल वहां से जीता।
जी जी।
अभी जो रिसेंटली आप हैं
रिसेंटली नाइन्टी सन सन 2017 में जो है ना मुझे आ, हमारे आई बी एफ एफ फेडरेशन से मैंने काम किया, तो वर्ल्ड फेडरेशन थी, तो उसमें अक़वाम मुत्तहिदा से यहाँ से पूरी रिपोर्ट गई।
क्यू बी एफ एफ, हाँ यस, हाँ हाँ
उसमें मैं उनका जिक्र करना ज़रूरी समझूंगा मुज़म्मिल इज़हार सिद्दीकी का कि उन्होंने वहाँ रिपोर्ट पहुँचाई, तो और उससे वो फर्स्ट गोल्ड मेडल जो बॉडी बिल्डिंग में आया वो पहला मेरा नाम था।
अच्छा हम्म अरे
तो उन्होंने फिर एक सवाल भी किया, Ramazan भाई यार बताएं कि आप किसके हाथों से मेडल पहनना पसंद करेंगे पाकिस्तान में,
अरे so it's very first time कि आपकी चॉइस का बंदा, बिल्कुल हाँ
चॉइस। हाँ, तो मुजम्मिल भाई ने एक अच्छा सवाल किया। मैंने मुजम्मिल भाई मैं सच बोलूं या आपका नाम लूं?
हाँ।
बोले नहीं, आपके जो दिल कह रहा है।
हम्म हम्म
तो मैंने बोला ग्रैंड मास्टर मोहम्मद अशरफ ताई साहिब जो पूरी दुनिया का फेमस हीरो हैं और अभी भी मौजूद हैं और हमारी सरपरस्ती भी करते हैं। तो मैंने उनका नाम लिया, फिर उनको एज ए चीफ गेस्ट बुलाया गया प्रोग्राम में और मुझे मेडल जो है ना पहना मैंने।
अच्छा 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 अरे वाह! उस वक़्त क्या आपके जो है आपके एहसास क्या थे?
बस जुनून था और मेरी जुस्तजू थी कि मैं नौजवान नस्ल को और आगे परवान चढ़ाऊँ।
हुँ, हुँ, हुँ।
ये
तो अभी आपको लगता है किस हद तक कामयाब हुए हैं आप अपने इस मिशन में?
मैं अल्लाह का शुक्र है कि बहुत हद तक कामयाब हूँ। कुछ माली वसाइल हमारे सामने आते हैं जिस पे हम मल्टीनेशनल कंपनी को रुजू करते हैं, तो उसमें कुछ सपोर्ट करती हैं, कुछ नहीं करती, लेकिन हमारे जो ओहदेदार हैं वो सरमाएदार हैं, उनके जिम चल रहे हैं, तो वो ही कंट्रीब्यूशन करते हैं और हमारे इवेंट हो जाते हैं,
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। सही। सही। मतलब आपके साथ अ, जो है साथ देते हैं आपका।
साथ देते हैं। नौजवान नस्ल को फिर वो इनामात भी दिए जाते हैं।
बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ।
हमने मोटरसाइकिल इनाम में दी, कार इनाम में दी लड़कों को, इवेंट भी कराते हैं।
आप इवेंट्स भी कराते हैं बॉडी बिल्डिंग के, अच्छा।
जी जी,
तो ये सब लोग जो हैं ये आपको सब सपोर्ट करते हैं।
सपोर्ट यानी कि चारों सूबों से अब नूर मोहम्मद बड़िंग साहब हैं बलूचिस्तान से, के पी के से नासिर साहब हैं, सिंध से अब्दुल हफीज़ अंसारी हैं, उनके साथ नदीम शेख हैं, असद हुसैन असदी हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। सही। हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
ऐसी हमारे जो आ, क्या नाम है अपना बलूचिस्तान के मैंने बता दिया, सिंध के बता दिए, और के पी के के भी हमारे नासिर भाई हैं।
यही बात है जब आप लोगों आपके साथ हाँ, हाँ।
चारों सूबों से हमारे ओहदेदार जो है ना ये आ, अपने पास से भी पैसा डालते हैं,
पूरे पाकिस्तान से लोग आपको सपोर्ट कर रहे हैं।
सपोर्ट कर रहे हैं
दैट्स द मतलब प्लस पॉइंट कि आपको पूरे पाकिस्तान ने सपोर्ट किया है।
पूरे पाकिस्तान से। और ओवरसीज पाकिस्तानी जो मेरे शागिर्द हैं तो वो भी वहाँ से सपोर्ट करते हैं कि Ramazan भाई अगर जैसे हम आएंगे तो आपको जो चीज़ चाहिए हो तो हमें बताएं, लेकिन हमें ज़रूरत नहीं पड़ी, <laughs> यहीं से अल्लाह ताला पूरा कर देता है।
अच्छा। हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल ऐसी ही बात है। तो जब आपने अ, कहा कि घर वालों को बताया मैं बॉडी बिल्डर बनना चाहता हूँ, तो घर वालों का रिएक्शन क्या था?
बोले कोई ढंग का काम सीखे,
That's what I want to say.
यही बोला, बोले कोई अब तुम्हारे कहीं शादी होगी तो लड़की वाले पूछेंगे कि क्या बताएंगे बॉडी बिल्डर है।
<laughs> हाँ, तो क्या बताएँगे हम? <laughs>
तो उस वक्त जिम मैं ओपन कर चुका था, तो मैंने उन्हें बताया कि मेरा जिम है, ये कारोबार है।
अच्छा।
बोले नहीं कारोबार नहीं है।
बिल्कुल।
<laughs> तो लेकिन अल्लाह ताला ने वहीं से मैं
हाँ, हाँ, हाँ। बिल्कुल यहीं से हम अपनी बात को कंटिन्यू करेंगे, मुझे ब्रेक पे जाना है। व्यूअर्स, हम मिलेंगे आपसे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी, हम आ गए हैं ब्रेक से वापस और हम बात कर रहे हैं मोहम्मद Ramazan खान साहब से और इतनी अच्छी इनसे इंफॉर्मेशन हमें मिल रही है। और हमारी बात हो रही थी कि जब अ, घर वालों को पता चला कि आप जो है बॉडी बिल्डर बनना चाहते हैं तो उनका रिएक्शन क्या था, तो उस पे बात कर रहे थे हम।
कोई ढंग का काम करें और ये कोई ये तो खेल है, अब आप तुम्हारे एज आगे बढ़ेगी और फिर कहीं अगर हम शादी की बात करते हैं तो वो पूछेंगे लड़का करता क्या है, तो मैंने बोला ये जिम है, मैं बॉडी बिल्डिंग क्लब है, इसमें लड़के आते हैं, फीसिस देते हैं, बहुत से हम नहीं लेते, लेकिन फिर भी इसमें खर्चा तो दे ही रहा है अल्लाह ताला।
हाँ। हाँ। सही। हम्म हम्म हम्म।
बोला नहीं नहीं ऐसे नहीं, वालदा ने बोला नहीं ऐसा नहीं करें।
मतलब वो आपको सपोर्ट नहीं कर रहे थे।
हाँ वालदा ने बोला कि आप गेम खेलते रहें, करते रहें, लेकिन कोई काम ज़रूर सीखें।
ओए होए। हाँ हाँ। बिल्कुल।
तो फिर वो <laughs> मुझे आ, हमारे बड़े भाई को कहा कि नहीं लियाकताबाद में हमारे दोस्त हैं खलील भाई, तो वो कार चोबी का काम करते थे, और पट्टे पट्टे का, का, कपड़ों को काटना हाथ से नहीं करते थे।
अच्छा अच्छा। ओके ओके ओके।
तो बोले वहाँ जाएं।
अच्छा।
तो सत्रह साल उम्र इतनी ज़्यादा नहीं होती तो उस टाइम के हिसाब से, यानी कि दिमाग बहुत वसी नहीं था दूसरी चीज़ों में।
बिल्कुल। हम्म
तो हमने बोला सही चले।
हम्म।
तो वहाँ एक महीने दो महीने गए, लेकिन दिल मुतमईन नहीं, वो अपने हाँ मैंने ये जिम है, ये जिम बड़े बड़े जिम है, इंटरनेशनल में देखता हूँ तो हमारा भी जिम एक दिन अच्छा जिम हो जाएगा।
मुतमईन नहीं था, मतलब आपको लग रहा था कुछ छूट रहा है। हम्म। हाँ हाँ।
अच्छा घर वाले देखते थे कि सीमेंट के वेट हैं, इसके पास कुछ है नहीं, साइकिल की चेनें हैं, इतने पुराने क्लब में, हाँ घर में ही बनाया हुआ था।
वो आपने घर में बनाया हुआ था। ओके।
लेकिन लोग महल्ले के लोग आया करते थे और वो चार्जेस भी दिया करते थे, तीस रुपए उस टाइम <laughs> फी मेंबर थर्टी।
ओके। मतलब आपने घर में ही वो जिम खोल लिया था।
हाँ
वो मतलब किस तरह से बनाया हुआ था आपने? सीमेंट के
सीमेंट के जो घेरे बनाए उसमें बोर कर लिया, उधर एक इधर लगा लिया, एक इधर, उससे बाजू लगा ली, उसी से शोल्डर लगा लिया, और मोटरसाइकिल की कबाड़ियों से साइकिल, उस टाइम वसाइल नहीं थे हमारे, साफ बात है।
डंबर बनाए थे। ओह my गॉड। तो ये आप कब की बात कर रहे हैं?
ये मैं नाइन्टी नाइन्टी की कर रहा हूँ समझो, सन नब्बे की। सन नब्बे में हसन दादा के नाम से, हमारे दादा के नाम से जिम ओपन हुआ।
ओके। ओके आपने हाँ।
तो एक जगह प्लास्टर करा थोड़ा सा, कोयला उठा के हसन दादा हेल्थ क्लब लिखा गया। तो वो अल्लाह ताला अल्लाह ताला ने
वाह। मतलब आपने वहां से स्टार्ट किया।
वहां से स्टार्ट लिया।
ओके।
तो फिर आज घर वाले, वालदा का तो इंतकाल हो गया, वालिद का भी, लेकिन वो फिर मुझे पूरी जिंदगी दुआएं देते रहे कि इससे पूरा घर का अल्लाह ताला ने करा।
हाँ हाँ।
फिर हमारे हाँ फिर बड़े भाइयों ने मुझे सपोर्ट करा और इसमें तालीम का भी बॉडी बिल्डिंग के लिए पढ़ने का कहा, तो फिर मैं पढ़ता भी रहा इसको बॉडी बिल्डिंग को और यूटिलाइज भी करता रहा,
सिस्टम एक चलना शुरू हो गया। सही। हाँ हाँ। हम्म। सही सही। सही, मतलब साथ साथ आपने अपनी पढ़ाई भी जारी रखी।
स्टडी भी रखी।
And it's very rare you know आप मुझे बता रहे हैं कि कोयले से आपने नाम लिखा था और उस वक्त आपको कितनी फीस दे के लोग आते थे मंथली?
तीस रुपए, थर्टी रुपीज हाँ मंथली,
मतलब वहां से एक आपकी जर्नी का स्टार्ट है।
वहाँ से स्टार्ट हुआ।
तो
तो अल्लाह ताला ने रोजी दी हमें और आज प्रेसिडेंट पाकिस्तान आपके सामने बैठा मोहम्मद Ramazan.
तो उसके बाद फिर अभी भी आप मुझे बता रहे थे कि दैट यू हैव जिम्स, मतलब आपके कितने जिम हैं आप?
आ, मेरे अपने जिम जो है ना मेरे नाइन्टी नाइन में दस जिम थे अपने। तो लेकिन मैं उसको मैनेज नहीं कर पाया।
अच्छा।
फिर आहिस्ता आहिस्ता उन जिमों को जो वहाँ इंस्ट्रक्टर थे जो लोग हमारे जानने वाले रिश्तेदार थे भाई सबको वो अलग अलग उनको सौंपते चले गए।
हम्म।
उनसे पेमेंट ले ली जो भी थी।
हम्म हम्म हम्म
तो फिर अभी अलनूर में हमारा हसन दादा के नाम से जिम है काफ़ी बड़ा जो मुझे 96 में शुएब सिद्दीकी साहब डिप्टी कमिश्नर थे उन्होंने मुझे गिफ्ट किया।
अच्छा अच्छा। हम्म। अच्छा।
हाँ उसमें राशिद मुस्तफ़ा भाई हैं और एस एम तनवीर हैं ये जो इलाके के कुछ सियासी लोग थे क्योंकि ये उस टाइम मुत्तहिदा यहाँ पे फ़आल थी तो उनके ये कारकुन थे उन्होंने मुझे सपोर्ट करा कराची में।
हम्म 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 सही।
ऐसी जिस सूबे में जो जो पार्टियां नहीं उन्होंने मुझे सपोर्ट करा। पंजाब में नून लीग ने सपोर्ट करा के बलूचिस्तान में पीटीआई ने एनपी ने सपोर्ट करा।
हम्म हम्म सही बिल्कुल।
सिंध में सिंध की Government मुराद अली शाह ये जो है पीपल्स पार्टी इन्होंने सपोर्ट करा। और जो Government में होगी वो सपोर्ट करेगी।
तो अभी जो है मौजूद तो जो मौजूदा हुकूमत होती है वो कोई भी हो वही आपको सपोर्ट करती है।
हाँ हमारी मजबूरी भी है और ज़रूरत भी है कि हम किसी पार्टी को ज्वाइन नहीं कर सकते।
हम्म। अच्छा ऐसा क्यों?
अगर हम ज्वाइन करते हैं वो वजह ये कि फिर जो Government चल रही है तो वो हमें सपोर्ट कैसे करेगी?
हम्म।
आप तो फला पार्टी के और फिर हमारी जो ईमानदारी है न्यूट्रलिज्म है उस पर हर्फ आता है क्योंकि हमारी वाहिद फेडरेशन है जो कायद आज़म बॉडी बिल्डिंग फेडरेशन से के नाम से काम कर रही है और वो हल्फ उठवाती है।
ओके। हाँ। हाँ।
जजेस को हल्फ उठवाते हैं।
ओके।
जब हम हल्फ उठवाते हैं तो हम किसी पार्टी में जा नहीं सकते।
जा नहीं सकते हैं।
ये।
ये बहुत स्मार्ट गेम खेला है आपने।
जी जी।
खैर आपको अब आप सपोर्टर किसी के भी नहीं आप न्यूट्रल होके चल रहे हैं।
हाँ न्यूट्रल हो के सपोर्ट में ये कि हम आ, वैसे मसलक के हिसाब से अहले सुन्नत है तो मैं अहले सुन्नत जो भी जमात खड़ी होगी तो उसको वोट देना हमारा हक है वो तो वह है।
हम्म।
लेकिन बाकायदा फेडरेशन के हवाले से हम किसी प्लेटफॉर्म पे चले आए तो वो नहीं जा सकते।
सही आप मतलब किसी पार्टी को
मैं बजात खुद अब मेरा दिल जिसको करता है तो इजाज़त है islam में भी और हुकूमत पाकिस्तान में भी।
ओके। ओके ओके तो अभी भी नून लीग की मौजूदा हुकूमत चल रही है।
हाँ इसमें हमारे राब्ते हैं और ये हमें सपोर्ट भी करती हैं। जैसे हमजा शरीफ ने याहिया क्लासिक में कार सूफी सोप वालों को फ़ोन करके कार दिलवाई और जो मियाँ सज्जाद है मिस्टर पाकिस्तान बने तो उनको आठ सी सी कार दी गई और ऐसे ही पूरे प्रोग्राम के अखराजात सूफी सोप वालों ने उठाए।
हम्म। हम्म। सही।
तो मैं चाहता हूँ इस ऐसे ही मल्टीनेशनल कंपनियां आएँ और इवेंट को सपोर्ट करें।
हम्म। हम्म
आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से इसका क्रेडिट आपको भी जाएगा।
हम्म।
तो मैं चाहता हूँ नौजवान नस्ल आगे बढ़े।
बिल्कुल नहीं बहुत अच्छी बात है। अभी जो मौजूदा आपका जिम है वो एक है हसन दादा के नाम से वो कहाँ पे है?
जी जी। ये ब्लॉक उन्नीस अंचोली सोसाइटी में और नाइन्टी समझे 97 में मेरी शादी हुई, उसी शादी के एक महीने बाद समझे उसको आप ये भी कह सकते हैं कि शादी का गिफ्ट या मैं सिंध ओलंपिक जीता था उसका गिफ्ट।
हम्म। हाँ। अच्छा।
तो शुएब सिद्दीकी साहब ने मुझे वो गिफ्ट किया और मैं उनको दुआ कहूँ, अभी वो फेडरल Government में है तो अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, उनकी वजह से हमारा रोजी रोजगार भी चल रहा है।
हाँ हाँ। हम्म। तो इसमें लेडीज जिम भी है?
हाँ लेडीज जिम भी उसमें अभी हमने इक्विपमेंट डाल रहा है तो वो अनकरीब ओपनिंग होगी तो मैं आपको इंशाल्लाह मदऊ करूंगा उसमें।
लेडीज जिम भी है। हम्म। हम्म। जी तो ये जाएं जो इन्होंने एड्रेस बताया है और जाके जिम ज्वाइन करें और पतले हो जाएं। खैर इसी के साथ मुझे ये बताएं कि आजकल जो है स्टीरॉइड्स जो है वो लेने चाहिए या नहीं? स्टीरॉइड्स क्या है एग्जैक्टली व्हाट इज इट?
स्टेरॉइड जो है ये एक जहर है।
अच्छा।
ये हिटलर के ज़माने में उसने स्टेरॉइड बनाई कि जो फौजी हाथ कट गया या गोली लग गई और वो काम नहीं कर पा रहे, तो वो स्टेरॉइड में इतनी ताकत होती है कि वो उसको आ, सुन कर देती है और ताकत डबल कर देती है।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
तो वो उस दौरान फिर वो जख्मी भी लड़ रहे होते थे, उसको कामयाबी हुई।
हम्म।
तो इस तरीके से वो आके आ, जैसे आप ले रहे हैं बॉयलर मुर्गी है, वो चार हफ्ते से ज्यादा जिंदा नहीं रह सकती।
हम्म।
वही इंजेक्शन मुर्गी को लग रहे हैं, वही बॉडी बिल्डर को लग रहे हैं, और आ, उसके मैं नाम भी नहीं लूंगा क्योंकि पब्लिसिटी होगी, लेकिन उससे नुकसान हो रहा है उसको। हमारे जो जिमों के उस्ताद हैं, जिम ओनर हैं, तो वो चाहें तो उनकी प्रोडक्ट को रिजेक्ट करें, क्योंकि हमें बड़े बड़े पोस्टर लगाते हैं आ, उसके प्रोडक्ट के।
हम्म। हम्म। सही। हम्म। बिल्कुल।
अच्छा सप्लीमेंट, ये फर्क आपके प्रोग्राम से जाना चाहिए कि मैं वक्त वक्त से बोलता हूँ, अब सेमिनार में भी बताता हूँ कि सप्लीमेंट को स्टेरॉइड ना समझा जाए।
हम्म। सही।
वो डाइटरी सप्लीमेंट है, उससे पीछे पंद्रह साल पीछे चले आए तो वो हर्बल है, उससे पीछे चले आए पंद्रह साल तीस साल पहले तो वो जड़ी बूटियां थी, तो वो सिर्फ नाम तब्दील हुआ है, वो डाइटरी सप्लीमेंट सप्लीमेंट ये ज...
सही। हाँ। सही। सप्लीमेंट्स जो होते हैं मतलब अ, वो सही होते हैं और जो स्टीरॉइड्स होते हैं
वो सही है, वो राइट है, वो राइट है। स्टेरॉइड है वो इंजेक्शन की सूरत में है जो बॉडी में जाते हैं और हार्मोन्स पैदा करते हैं, और हमारे मैदे को अगर मिसाल के तौर पे हंड्रेड उसके राउंड होते हैं, वो वन थाउजेंड कर देता है।
हाँ। ओ my God.
वो इतना फास्ट चलाता है कि आपकी कैलोरीज बर्न होनी होती है एक दिन में, तो वो एक घंटे में बर्न कर देता है, फिर आपको भूख लगती है, फिर बर्न कर देता है, फिर भूख लगती है, तो मसल्स ग्रोथ तो हो जाता है।
हाँ। ओके। हाँ।
देखिए इंटरनल हमारा मैदा, किडनी, हार्ट जो मशीनरी है वो डैमेज हो जाता है, वो हमारे सिस्टम भी सिस्टम हो जाता है, आउट हो जाता है बिल्कुल।
अंदर का जो सिस्टम है वो सारा डिस्टर्ब हो जाता है इसकी वजह से। हाँ। तो आजकल जो है आपको पता ही है बच्चे जो हैं कोई दस दिनों में बॉडी बना रहा है, कोई महीने में बना रहा है, वो इसी की वजह से बन रही है।
हाँ इसी की वजह से बन रही,
लेकिन इसके जो साइड इफेक्ट्स हैं लोगों को पता भी है, वो फिर भी क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं?
सिर्फ चैंपियन बनने का नशा, यानी कि जो एक हीरोइन ची है उसे पता है कि ये हीरोइन है और ये मुझे मारेगी, मुझे जलील कराएगी, मुझे रुसवा करेगी, इसकी वजह से मैं चोर भी बनूंगा।
Oh my God. ओके.
ये अब यहाँ उसे पता है कि मुझे मरना है, लड़के को पता भी होता है, लेकिन उस्ताद बोलता है कि इससे कोई नुकसान नहीं है।
Hmm.
ये मैंने यूज करी, ये देखें बाइसेप, ये देखें Tricep, tops, stomach, abdominal, legs, तमाम चीजें दिखा रहा होता है वो आपने।
How can they say that? वो कैसे कर सकते हैं ऐसे?
तो वो लड़का जो है ना उस्ताद के ढांचे में आता है और वो बोलता है तीन महीने में, चार महीने में होता है, तो लड़का बोलता है सही है।
हाँ। हाँ, तीन चार महीने में ब- बच्चा जो बॉडी बिल्डर बन जाता है।
हाँ अच्छा, सप्लीमेंट से बन सकता है, लेकिन अच्छा उस्ताद आपके सामने हो, वो आपका डाइट प्लान हो, आपको घर का पता हो, घर का खर्चा, आप जेब खर्च आपका कितना है।
हाँ। बिल्कुल। अच्छी डाइट से। हाँ। सही।
यहाँ तो वो बोलते हैं चाहे आप चोरी करके लेके आओ, यहाँ आप पैसा लाओ, फिर हम ये आपको सप्ली, वो सप्लीमेंट नहीं, स्टेरॉइड देंगे।
हम्म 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 हम्म,
तो ये हमें फर्क वाज़ेह होना चाहिए, नौजवान नस्ल को आंखें खोलनी चाहिए। और उससे पहले उस्ताद हो गए, उस्ताद से पहले फर्ज बनता है माँ और बाप का कि वो उस जिम जाएं, वहां देखें कि स्टेरॉइड तो सेल नहीं हो रही।
बिल्कुल। हम्म।
जगह जगह बहुत सी जगह इंजेक्शन रखे होते हैं अलग ही, उनकी दरवाजों में चेक करें, उस्ताद को, उनको वालिदैन को चाहिए उसे चेक करें,
ओह my God. हम्म। बट वालदैन जो है वो बेचारे मजबूर होते हैं क्योंकि बच्चे जिद कर रहे होते बच्चे जिद कर रहे होते हैं, क्या करें।
बच्चा जिद कर लेता है, हाँ
आजकल की मैं कहती हूँ वालिदैन इतने मजबूर हैं कि यू कांट डू एनीथिंग, आपको उनकी माननी ही माननी,
माननी पड़ती है।
इसका कोई इलाज नहीं है आज के दौर में।
इलाज आप देखें ना, मोटरसाइकिल जो रे, रेसर हैं, उन्हें पता है कि अगर हमारा एक्सीडेंट हुआ तो हड्डी पसली सब देखा होगा आपने, लेकिन अब वालिदैन नहीं रोक पा रहे।
हड्डी पसली बंदा बिल्कुल उन उनकी आंखों के सामने कितने लोग गए हैं इस दुनिया से, मुझे बताएं।
हाँ, तो ये इसी तरीके से ये स्टेरॉइड है जो हम अपने जिमों से, मैं जिम ओनर को रिक्वेस्ट करूंगा और Government को भी कि वो स्टेरॉइड यूजरों को पकड़ें।
हम्म। हम्म हम्म
मैं नाम किसी का नहीं ले रहा, मैं किसी के खिलाफ बात नहीं कर रहा, मैं नहीं न्यूट्रल ऑल वर्ल्ड, सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, ऑल वर्ल्ड।
हम्म। सही, बिल्कुल सही भाई, आप न्यूट्रल होके बात कर रहे हैं, आप न्यूट्रल, हाँ बिल्कुल, एक जनरली बात कर रहे हैं ना सबकी।
और वर्ल्ड ऑफ फेडरेशन है जो चेक करती है, वो तमाम मुल्कों में आए और उनके कारिंदे हों, वो तमाम जिमों को चेक करें, उन्हें क्लियरेंस सर्टिफिकेट दें और जो यूज कर रहे हैं उनको बंद करें।
सही,
चाहे मेरा जिम क्यों ना हो, स्टेरॉइड यूज हो रही है, मेरा जिम सबसे पहले मेरा बंद करें।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, सही कह रहे हैं बिल्कुल। और मुझे ये बताएं कि जो सप्लीमेंट्स होते हैं, सप्लीमेंट से और आ, मतलब डाइट से एक अच्छी मतलब बॉडी कितने दिनों में बनती है?
इसमें
It takes how much time?
Normal जो आपको ड्रेसिंग बॉडी हो जाती है, जो आपको पता चले कि आपको कहना ना पड़े कि मैं जिम जाता हूँ। आप देखेंगे जब एक नौजवान लड़का आता है
वो दूर से ही पता चल जाएगा डॉले शॉले देख के ऑब्वियसली।
हाँ उसको स्ट्रक्चर पता चल जाएगा सिक्स मंथ में में अच्छा हो सकता है सप्लीमेंट के साथ।
हाँ सिक्स मंथ्स में सप्लीमेंट के साथ और डाइट भी अच्छी स्ट्रांग रखें।
ऑलरेडी डाइट जब बंदा जिम जाता है तो उसका फिफ्टी परसेंट जहन ये होता है कि मैं पान छोड़ दूं, छालिए छोड़ दूं, सिगरेट छोड़ दूं, बेहतर हो जाता है आम बंदे से, जो आम रूटीन में उससे तो बेहतर हो जाता है।
बिल्कुल ऐसे,
फिर या दूध पी लूं, थोड़ा अंडे खा लूं, लेकिन वो उस्ताद की गाइड से अगर खाएगा तो वो ज्यादा बेहतर है।
बिल्कुल। हाँ।
बीन्स के ऊपर ज्यादा तवज्जो दें, वेजिटेबल ज्यादा लें तो वो एब्जॉर्ब जल्दी होती है, मैदे पे लोड कम आता है और जितनी जल्दी हजम होगा उतना बॉडी डिस्ट्रीब्यूट होगी।
हम्म हम्म हम्म। ओके
अच्छा एक चीज और मैं बताऊं मेमूना, आपके प्रोग्राम के वजह से मुझे बहुत जहन खुला।
ओके। हम्म। मोमिना, मोमिना बोले, दोबारा से बोले, मोमिना बोले।
हाँ <laughs> मोमिना मोमिना सॉरी, तो ये इस प्रोग्राम की वजह से मुझे आगे पैगाम देने में आसानी हो रही है कि रात की नींद, ये आप भी कोट करिएगा, रात की नींद बारह से एक, एक से दो, दो से तीन, ये तीन घंटे ऐसे हैं कि जो पूरे दिन डाइट ली जाती है।
हाँ बहुत जरूरी है।
ये इंसानी बॉडी का ही वो है, वो डिस्ट्रीब्यूट होती है कि आंखों के लिए, दिमाग के लिए, हड्डियों के लिए, मांस के लिए, स्किन के लिए,
अच्छा बारह से तीन बजे तक।
यानी कि आप बारह से एक, एक से दो, दो से तीन, या बारह से तीन बजे तक इसमें नींद करना जरूरी है।
हाँ बारह।
अगर नहीं करी तो आपकी पूरी डाइट जो है ना जाया है। अब आप बताएं अपने हिसाब से।
वाह मतलब इतनी अच्छी बात आपने बताई है, वरना वाकई में लोगों को अवेयरनेस नहीं, आजकल पता ही नहीं है, क्योंकि आजकल बहुत देर से सोते हैं लोग।
हाँ सो रहे हाँ,
मैं आपको बता रही हूँ, मतलब आप जागते रहते हैं सारी रात, नींद नहीं आती है। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप बारह से तीन के दरमियान एक घंटा या दो घंटा नींद जरूर लें, वो सारी आपकी मतलब पूरी आपकी
पूरी खुराक जो है वो उसका जो जुज है, जो प्रोटीन है, विटामिन है, हेमोग्लोबिन है, वाइट सेल है, कार्बोहाइड्रेट है, वो बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होने का टाइम है।
हाँ। हाँ। हाय।
और जो हमारे दिन भर में जो कैलोरीज अल्लाह ताला फलों में, सब्जियों में भेजता है, वो जोहर का टाइम है।
हाँ।
जोहर के टाइम में हम घूम रहे होते हैं, हमारे बॉडी पे पड़ी होती है, नुकसान होता है, बाल सफेद हो जाते हैं, ये चीजें।
हाँ।
और आ, फलों को, फलों में, सब्जियों में जो विटामिन आ रहे होते हैं वो जोहर का टाइम है।
मतलब जोहर के टाइम आपको नमाज पढ़ के दस मिनट का पावर नैप लेना चाहिए।
हाँ, अल्लाह ताला ने अजान कर दिया कि चलो छुप जाओ, वो आ रहे हैं, वो बॉडी को नुकसान देते हैं। और आ, जो फलों में अज्जा आ रहा है, अगर अनार के अंदर मीठा आना है, उसकी प्रोटीन आनी है, वो अल्लाह ताला उस वक्त भेजता है।
हाय अल्लाह, माशाअल्लाह, कितनी अच्छी इंफॉर्मेशन आपने मुझे दी है, यकीन करें।
<laughs> तो ये चीज है। Thank you.
और यही बात है कि हमें नहीं पता चलता है आजकल जो है लाइफ इतनी बिजी हो गई है, किसी के पास टाइम ही नहीं है, और अगर कुछ टाइम अगर बच जाता है तो ऑब्वियसली वो फिर अपने घर के सारे काम खत्म कर रहा होता है।
जी जी। सही।
जस्ट लाइक मी, मतलब कि अगर मैं दिन में काम कर रही होती हूँ तो अगर रात में मैं दस बजे भी घर गई हूँ तो उसके बाद मुझे ये होता है कि यार सोने से पहले एक दो काम घर के खत्म कर लूँ।
सही।
लाइक वो कुछ भी हो सकता है, वो कपड़े धोने हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है, to be very honestly because I am doing everything.
जी। बिल्कुल सही।
और मुझे लगता है ये सब करने के बाद मैं एक्टिव रहती हूँ, और ये बहुत ज़रूरी है कि आप जो है एक्टिव रहें लाइफ में।
होना चाहिए।
अच्छा, मेरा एक और आपसे सवाल है कि आजकल आपको पता है हर इंसान को पतले होने का शौक चढ़ा हुआ है और हर इंसान को गोरे होने का भी शौक चढ़ा हुआ है, लेकिन जो पतला होना है क्या इज दैट मतलब गुड कि आजकल कीटो डाइट चली हुई है? कीटो डाइट का नाम सुना होगा आपने, वो अच्छी है, मतलब उससे लोग पतले हो रहे हैं।
जी जी।
उसके अलावा सप्लीमेंट भी होते हैं कोई पतले होने के?
जी जी। अच्छा ये सीको डाइट तो मैंने यूज़ नहीं करी।
कीटो कीटो डाइट
हाँ एक जो है उन्हें उसको मैं जब तक अपने पर यूज़ नहीं करूँगा बता नहीं सकता उसका।
सही।
जो मैंने ज़िंदगी भर आ, सीखा उस्तादों से वो डाइट प्लान है जो हम सब्जियों में हमें आता है बीन्स हैं ये चीज़ें लें रेड बीन्स हो गए हाँ ये ये वेट गेनिंग के लिए है यानी कि ये वेट गेन करेंगे।
हम्म रेड बीन्स जो होते हैं, वाइट बीन्स जो होते हैं। अच्छा, ओके।
और इसमें सोयाबीन से छोटा साइज़ होता है लोबिया से छोटा साइज़ होता है सोयाबीन।
हम्म यही से हम अपनी बात को कंटिन्यू करेंगे, मुझे जाना है ब्रेक पे।
<laughs>
मैं मिलूंगी आपसे एक छोटी सी ब्रेक के बाद और स्टे ट्यून्ड। Welcome back जी। इस वक्त हम बैठे हैं मोहम्मद Ramazan खान साहब के साथ और इतनी अच्छी इंफॉर्मेशन ये मुझे दे रहे हैं कि ज़िंदगी में मुझे कभी किसी ने ये चीज़ें नहीं बताई और मुझे कभी कहीं से पता भी नहीं चली, लेकिन जो इनसे जानने का मौका मिल रहा है मैं यही चाहती हूँ कि आप लोग भी ज़रूर जानें जो मुझे पता चला है आज। खैर, हम बात कर रहे थे ये डाइट की।
एक तो स्टेरॉइड से तो हमने ज़िक्र कर दिया कि बचा जाए।
हाँ, स्टेरॉइड्स को तो छोड़ दें आप, जो एक होता है वेट वेट
हाँ और सप्लीमेंट सप्लीमेंट से भी हमें बचना चाहिए।
हाँ, अच्छा
हम हाँ मैं बोलता हूँ कि वो मजबूर है, मजबूरी है।
अच्छा।
आपके पास टाइम नहीं है, शॉर्ट टाइम है और आप कुछ नहीं कर सकते, तो फिर आपने वन स्पून लिया क्योंकि वही फलों से, सब्जियों से, गोश्त से, मीट से बना हुआ है,
अच्छा,
तो वो तो शॉर्ट टाइम की बात है। लेकिन हम रोज़मर्रा की खुराक में हमें सब्जियों का इस्तेमाल करना चाहिए, उसको डिवाइड खुद कर लें या अपने उस्ताद से, जिम जिम इंस्ट्रक्टर से, उसका भी तो कुछ काम है ना, तो वो हमें शेड्यूल बना के दे दे।
हम्म बिल्कुल,
और पानी का इस्तेमाल ज़्यादा रखें, नीम गर्म पानी कंटिन्यू रखें, ठंडा पानी बंद करें। स्किन पेपर रहती है जो आपने बॉडी स्किन कलर का बात बात की तो जब हम मसाले छोड़ देंगे तो हमारा कलर फेयर हो जाएगा।
बंद कर दें। सही सही। ओके।
हाँ तो और हमारी
स्पाइसेस अपनी ज़िंदगी में से निकाल दें।
हाँ मसाले जो है ना कम से कम इस्तेमाल करें और अगर हमने खाना खा लिया है तो पेट भर के ना खाएं, थोड़ी गुंजाइश रखें और फिर वक्फे से दोबारा खाएं।
ओके। हम्म।
बॉडी बिल्डिंग की बात कर रहा हूं मैं, बॉडी बिल्डिंग में हाँ गेनिंग में और रिड्यूस में दोनों चीजें होती है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ये वेट गेन की बात कर रहे हैं आप।
हमारे जिम में बंदे रिड्यूस करने भी आ रहे हैं और
अच्छा, मैं वेट रिड्यूस करने की बात कर रही हूँ, गेन तो आपने करा दिया कि वो मतलब हाँ वो
अच्छा सही है, ठीक है। अब रिड्यूस के लिए हमें पानी का इस्तेमाल ज्यादा रखें। हम खाने के पंद्रह मिनट बाद ग्रेप फ्रूट या लीमू शहद पानी बआसानी हो जाता है, घर में मिल जाएगा, तो वो हमारी बॉडी का शेपर है।
बिल्कुल हर घर में होता है।
लीमू शहद पानी शेपर है, यानी कि बॉडी में से फैट रिड्यूस करके मसालों से बाहर कर देता है।
अच्छा,
स्टूल पास होता है तो उसमें भी फैट्स निकल आते हैं।
तो हम ये कर सकते हैं अगर हम किसी को लेमन जो है रास नहीं आता, ऑब्वियसली किसी को सूट करता है नहीं करता है, तो हम सिर्फ शहद और गर्म पानी यूज कर सकते हैं।
हाँ वो यूज कर लें और ग्रेप फ्रूट और माल्टे के छिलकों को सुखा के उनका पाउडर बना लें, वो बिल्कुल एज इट इज ऐसा हो जाएगा जैसे टैंग
अच्छा। बिल्कुल।
वो, लेकिन अपने हाथ से बना हुआ होगा आपका, वो वो ही जायका देगा जो आपको एक टैंक बना हुआ आता है, जो शाशे आते हैं, तो वो उस हिसाब से।
हाँ। हाँ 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 हाँ।
और लेकिन आपको वो छिलका जो है ना आपकी स्किन को इतना पेपर करेगा कि आपके फैट्स हटा देगा।
हम्म।
जब फैट्स हट जाएंगे तो उसकी शाइनिंग वाज़े हो जाती है और उसका कलर जो है ना, जो डार्कनेस पे है वो वाइटनेस पे आ जाएगा।
बिल्कुल। सही।
और इसी तरीके से अंदर से जो फैट निकलेगा तो आप रिड्यूस हो जाएंगे, स्लिम हो जाएंगे। तो इससे बहुत सारे फायदे हैं। और हमें जैतून ऑयल जो है बॉडी पे जहां फैट्स हैं
ऑलिव ऑयल। हाँ।
बॉडी के, जहां जहां फैट्स हैं वहां उसको मसाज करें, खुद कर लें, वो आपको रिड्यूस करेगा।
हाँ। ओके।
आप क्योंकि हमारे जो मसाम है इससे पसीना बाहर आता है तो जाने का भी रास्ता है।
अच्छा। हाँ।
जब पसीना बाहर आ रहा है, बीमारी है, सुना है ना, पसीना आएगा तो बीमारी दूर हो गई,
हाँ। बिल्कुल हाँ, वो बुखार होता है तो हाँ।
बुखार होता है तो पसीना आ जाए। तो ऐसे ही हमारी बॉडी में जब हम मसा, उसे मसाज करेंगे, जहां से फैट है वहां वो रिड्यूसिंग करेगा, बॉडी को फैट्स करेगा, स्टूल के जरिए, आंखों के जरिए, मुंह के जरिए, जहां जहां हमारे आ, रास्ते हैं बॉडी को आ, पासिंग के।
हम्म। हम्म हम्म।
तो उसमें हम लौकी का इस्तेमाल खाने में, लौकी और चने की दाल जो फौजी हमारे खाते हैं, देखें कि इनके पेट नहीं है, बिल्कुल स्ट्रोंग है, यानी कि दस बंदों से ज्यादा यानी कि ताकत होती है उनमें।
ओके। ओ ओके। बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। हम्म हम्म हम्म।
बिंगी मुस्लिम भी अगर देखा जाए, islam एक मुसलमान को दस काफिरों पे शफकत यूं ही रखी ना, उनकी खुराक बताई गई है islam में।
बिल्कुल सर बिल्कुल। हाँ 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 हाँ।
चना जो है घोड़ा खाता है, बोलने लोहे के चने, तो चने का जिक्र आ रहा है ना, तो चने की दाल में फैट नहीं है, प्रोटीन है, वो सॉलिड मसल्स बनाता है, नॉन फैट।
बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ। ओके ओके। और कौन सी चीजें हैं मतलब ये जो
अनार जो है ना हमारे लिए फायदेमंद है, जो रिड्यूस करता है,
ये वो लोग उन लोगों के लिए जो वेट लूज करना चाह रहे हैं।
वो रिड्यूस कर रहे हैं।
ओके ओके
हाँ मैं सब वही बता रहा हूँ। अनार हो गया, ग्रे फ्रूट हो गया, हमारा आड़ू हो गया, आड़ू पेट की झाड़ू है, यानी कि जब आप दोपहर में आड़ू और सलाद खाएंगे तो आपको जिम जाने की जरूरत नहीं है, आप रिड्यूस हो चुके होंगे।
ओके सही।
क्योंकि हमारी जो बॉडी को मैदा जो हजम कर रहा है वो बहुत तेजी से करेगा, क्योंकि ये चीजें आसानी से एब्जॉर्ब हो जाती हैं।
हम्म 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 हम्म,
और पुदीने की चटनी हमें खानी चाहिए, रायता खाना चाहिए, ताकि मैदा मजबूत, मैदा मजबूत हो।
बिल्कुल। दही का इस्तेमाल ज्यादा करना चाहिए, दही का इस्तेमाल करना चाहिए।
दही इस्तेमाल करें लेकिन रायते की सूरत,
ओके, तो खाली जो दही होता है।
वो मांस के लिए, रिड्यूस के लिए नहीं है, वो मांस गेनिंग है।
ओके ओके
लेकिन अभी हम चल रहे हैं टॉपिक पे, रिड्यूस पे, लेकिन उसे हमने मैदे को मजबूत यूं करना है कि जो हम खा रहे हैं वो शॉर्ट टाइम में हजम हो जाए।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
अगर हजम नहीं हो रहा तो फिर हमारा बीमारी, सबसे बड़ी बीमारी है कब्ज हो जाता है।
हाँ
जो हम जो है ना पूरी बॉडी को अगर आप मिसाल के तौर पे एक बर्तन के अंदर खाना जो है ना बंद कर दें दो दिन, खा लेंगे आप?
हाँ बिल्कुल खराब हो जाएगा।
नहीं खाएंगे ना यार, स्मेल आ गई खराब।
बिल्कुल ऐसे ही है।
ऐसे ही वो अंदर पेट में अगर हम माचिस जला के अगर मुंह में रख लें तो हमारा पेट फट जाएगा।
हाय अल्लाह।
मैं बता रहा हूँ, यानी कि अंदर गैस है, अंदर हमारे करंट भी है, अर्थ भी है, क्योंकि जो डॉक्टर्स बताते हैं, जो साइंसदान बताते हैं कि हम एक अपनी बॉडी से एक बल्ब जला सकते हैं, तो अंदर सब चीजें हैं ना, आयरन भी है।
अच्छा। हाँ। उफ, अच्छा हाँ बिल्कुल, हाँ ऐसे ही है।
तो ये चीजें जमीन से ही तो है, जमीन मिट्टी है, मिट्टी से हम बने,
सही। तो मतलब ये मिट्टी से जो हम बने हैं, हमारे अंदर
मिट्टी वो वो जो चीजें उसमें होंगी वो हम में है,
मतलब थोड़ी बहुत चीजें बिजली बिजली है हमारे अंदर।
सब है।
<laughs> हमारे अंदर लोहा भी है, बिजली भी है।
हाँ, तो उसमें और उसमें अब खाने के बाद दस मिनट बाद पंद्रह मिनट बाद हॉर्स वॉक, यानी कि लाजमी नहीं ग्राउंड जा रहे हैं, आपने एक टेबल के ऊपर अपने आप को इंक्लाइन करा, हाथ आपने टेबल पे रख लिए, स्टेप जमीन पे रखे, जंप लेके आपने
That's so easy for me.
जंप लेके आपने वॉक करनी है। ये यानी कि आपकी पांच मिनट की वॉक ऐसी है कि आपकी पांच किलोमीटर की वॉक है, उसका रिजल्ट उस पर है।
हाँ। अरे अरे
क्योंकि जिम के अंदर हमें अपनी वो टेक्निक लानी है कि ये तमाम चीजें वहां वहीं पूरी हो जाए ना।
हम्म ये वो चीजें हैं कि जो लोग अ, जो है जिनके पास टाइम नहीं होता है और वो जिम प्रॉपर ज्वाइन नहीं कर सकते हैं, ये आप उनके लिए बता रहे हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल उनके लिए।
बिल्कुल, बहुत अच्छा कर रहे हैं, आगे भी बताएं।
<laughs> अच्छा, और अभी मेरे पास आ, कुछ नया लड़का आया है, मैं अली शान क्रिश्चियन है वो, तो बोले Ramazan भाई मैं फिट हो जाऊंगा।
<laughs> हम्म हम्म
मैंने इंशाल्लाह हो जाएंगे। Ramazan भाई थोड़ा शॉर्ट टाइम में हो जाए, मैंने पाँच छः महीने में आप बेहतर हो जाएंगे।
हम्म।
तो मैं उसकी तवस्सुत से वो मैं लड़का तैयार भी कर रहा हूँ, नेक्स्ट प्रोग्राम में इंशाल्लाह मैं लाऊंगा भी उसे।
इंशाल्लाह मैं जरूर बुलाऊंगी आपको।
तो ज़रूर ज़रूर।
बिल्कुल।
तो उसमें अब वो लड़का जो है ना, अब मैंने उसकी पिक्स वगैरह रखी भी है, मैं आपको दिखाऊंगा अभी। तो बिल्कुल सीधा है, उसके मसल्स नहीं है,
अच्छा।
लेकिन सिक्स मंथ बाद वो मिस्टर कराची कंपटीशन चेस करेगा। उस सुपर थ्री के अंदर मैंने उससे वादा करा कि तुम सुपर थ्री में अच्छी नुमाया पोजीशन ले सकते हो। टाइटल का यूं नहीं कह सकता कि लोग बोलेंगे Ramazan भाई सदर है, ये तो बना देंगे जीतवा देंगे, वो नहीं,
अरे हाँ हाँ। लेकिन आप बोल रहे हैं वो बिल्कुल मतलब स्किनी है और फ्लैट है।
वो फैडी है, फैड है उसके ऊपर।
अच्छा, वो फैटी है वो।
हाँ, उसको मस्कुलर होना है
अच्छा, तो मतलब आप उसको तराशेंगे जैसे जैसे हीरा जो है, जौहरी जो होता है वो अपना हीरा तराशता है, आप उस तरह।
और अभी उसमें मसल बनाने और फैट निकालना। जी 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 हाँ, तो नौजवान नस्ल आपके प्रोग्राम के उससे बताता हूँ कि मेरे पास आए कोई अगर ये कहता है कि स्टेरॉइड, क्योंकि तासुर ये है, मैं बार बार यूं बोल रहा हूँ, तासुर ये फैलाया गया है कि स्टेरॉइड के बगैर बॉडी बिल्डर नथिंग नहीं बन सकता।
हम्म। नहीं है, नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है।
लेकिन मैं उसके मुनाफी बात करता हूँ कि नेचुरल पे अगर मेरे साथ वो आता है कोई छः सिक्स मंथ मेरे साथ एक्सरसाइज करे, डाइट का खर्चा उठाए, मेरे जो चार्जेस हैं वो ना दे, कोई मसला नहीं है, लेकिन खुराक का खर्चा उठा ले।
हम्म। हम्म हम्म।
अगर वो बॉडी बिल्डर नहीं बनता, कराची में नुमाया पोजीशन नहीं लेता, तो मैं उसको अपना जिम दे दूंगा।
वाह, ये एक बहुत बड़ी बात कर दी है अभी अभी इन्होंने कि अगर एक बंदे को ये ना बना सके तो ये अपना जिम दे देंगे। ये तो बहुत बड़ी बात कर दी आप।
हाँ, तो ये अल्लाह ताला ने फन दिया है, तो ये अल्लाह ही जो काम कराना चाहता है ना।
बिल्कुल।
अब मुझे नहीं पता था, मैं उससे पहले हॉकी खेला करता था बचपन में, यार मैं हॉकी के खिलाड़ी बनूंगा, लेकिन जब बॉडी बिल्डिंग में आया तो फिर मैं किसी को नहीं देखा, मैं सब फिर इस तरफ निकल गया।
हम्म। हम्म सही।
तो मेरे उस्तादों को मैं दुआ देता हूँ उन्हें, और जिन लोगों ने मुझे सपोर्ट करा, महल्ले के लोग, मेरे वालदैन हैं, उन्हें सपोर्ट करता हूँ।
हम्म।
आपके चैनल्स के लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला से परवान चढ़ाए।
हाउ स्वीट, हाउ स्वीट.
<laughs>
बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और यकीन करें बहुत बहुत शुक्रिया आपने इतना कीमती वक्त आज का जो है हमारे शो के लिए दिया।
Thank you, thank you.
मेरे शो का वक्त खत्म होने जा रहा है, बिल्कुल भी यकीन करें बहुत अच्छा लगा आपके साथ बात करके।
नहीं नहीं, अल्लाह ताला आपको खुश रखे और आप आ, इस को आ, आगे चलाएं इस को।
इंशाअल्लाह। तो मेरे शो का वक्त खत्म होने से पहले आप हमारे यूथ को, हमारी यंग जनरेशन को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
जिम ज्वाइन ज़रूर करें और बॉडी बिल्डिंग के हवाले से फ़ौरन ना सोचें, वो आए फिटनेस करें, फिटनेस दूसरे Sports भी है, कराटे भी करें, जिसमें बॉडी मूवमेंट में आपका स्ट्रक्चर खड़ा हो जाए, उसमें वहाँ का उस्ताद जो आपको गाइड कर रहा है तो उस पर अमल करें। और उस्तादों से ये रिक्वेस्ट है कि वो सप्लीमेंट तो यूज़ कराएं, लेकिन स्टेरॉइड यूज़ ना कराएं। बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much. और मैं मिलूंगी आपसे अपने अगले शो में एक नए गेस्ट के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।